पुराने आर्टेस्स के लगे हैं तो वैस यह हैं आगा रहां तो इस विलोग को कर लेते हैं यह इंसे स्टार्ट और अभी मैं उच्चुका हूं सोबा उचुकी और मोसम तो भई अभी वेसी ओर रहा है जिसे होता है रोज आपी मैं जा रहा हूं नीचे और आज हमें जाना है जी पी टीवी के चैनल पर उसके शूट पर तो वहां जाएंगे हम आपको पूरा में विलोग दिखाऊंगा तो चलते हैं अभी हम नीचे नाश्टा गिरा कर लेते हैं और रेड अभी मुझे जाना है शूट पर पाकिस्तान टेलिवीजन जो है वहां जाना है मुझे वो भी मैं आपका पूरा मलब वीडियो रिकॉर्ड करूँगा और आप लोगों को दिखाऊंगा कि वहां जो शूट हो रहा है क्या हो रहा है सहरा कुछ आप लोगों को इस वीडियो म पर qui याते रहते हैं और शायद ढहर भी यह ओर बहुत से चैनल पर आते रहते हैं और भी इंसे पूच लेंगे कि वह किन की चैनल में उनके साथ ही जारे हैं तो उनसे इंटर्व्यू ले लेंगे हम के वो मत एक्से उनका शूरू हुआ सफर कैसे उन्होंने एक्टिंग की म माशाले से अब बहुत एच्छे एक्टर बन गए हैं, उनकी एक्टिंग में बहुत ही ज्यदा अच्छी है, तो चलते हैं गाइस अभी है, पीटीवी पर, पहले हम जाएंगे मुस्टफा अबासी के घर, वहां से फिर हम जाएंगे सीधा पीटीवी पर, पाकिस्तान टेलिव पाकिस्तान यहां पर भी सारे कुछ लगा हुआ है, पाकिस्तान मतलब एक चैनल नहीं है, इनका बहुत सारे चैनल है, पीटीवी अलग अलग चैनल से, पीटीवी हॉम है, पीटीवी स्पोर्स है, पीटीवी वाल्ड है, दूसरे भी बहुत सारे हैं, और यह है मुस्तफा बढ़ा है वही मैं तो अभी अंदर आया हूँ ज़स तो मुझे अभी से ही बहुत ही ज़दा बढ़ा लग रहे है और यह जो भी पिचर्स अगेरा लगी हुए है यह आर्टिस्ट जो पुराने गुजर चुके हैं यहां के पी टीवी स्टेशन के और मतलब टीवी के आर्टि क्योंके याभी मैकड़ वगेरा होगा गैज यह है पी टीवी का मैकड़ रूम तो चलते हैं गैज अंदर गैज यहां पर चल रहा है मैकड़ मुस्तफ़ा अबासी का और जो हैं दूसरे भी जो एक्टर्स हैं जो आर्टिस्ट हैं उनका भी जो इस कास्ट है इस ड्रामे की वो उनका मेकप वगेरा चल रहा है यहां पर और यह हैं आगाराफे मुस्तिफा अबासी को तो आप लोग जानते ही होंगे मुस्तिफा अबासी भाई का तो हो चुका है मेकप अब बस दूसरे एक्टर्स का भी हो जाएगा तो फिर हम जाएंगे सीधा शूटिंग पर शूट पर तो वहां भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा गाईज इस वक्त में मौझूद हूँ पी टीवी स्टेशन पर मलब पाकिस्तान टेली भी चलते हो ये है हमारे मेकप रूंग जहां पर आर्टिस्ट वग्रा का मेकप हुआ था अभी शूटिंग हो गाईज लागी है है शूटिंग पर सेट पर जहां पर शूटिंग होगी इस बाइक के साथ और ये जो है वैन भी आ चुक ए गैज मैं आ चुका हूँ पी टीवी की शूट पर तो सब्सक्राइब कर लो और गाइज यहां पर एक सेटिंग वगरा चल रही है गाइज मुस्तफा बासी भाई जो ह जो इस शो में वकार का किरदार निभा रहे हैं वो अभी बाेक पर बेट चुके हैं और मतलब फुल हिरो का स्टाइल दे रहे हैं क्योंके इसमें हिरो ही है वो गाईज यहाँ पर सूटिंग अगयरा इस टार्ड हो रही है यह कैमरा अगयरा सेट कर रहें यहां पे और यहां पे एक्टर सागेरा भी डेडी है यहां पर एक यह चूट को बार बार री टेक करना पड़त है गैज यहां पे जो है अब सीन स्टार्ट हो रहा है जो यहां से गाड़ी आ रही है और यहां से एक्टर आ रहे हमारे तो इन दोनों का भी टक करोगा रही दोबारा री टेक होगा अब यह दोबारा खराब हो गया हमारा सीन तो दोबारा अब शुरू हो रहा है दोबारा यहा सीन हमारे फाइनल डिया Гोब हो चुका है आगे बढ़ता जा में चाए आगे आगे का सीन हो ता मेहां पर जिस जा रहा रहा है न की उसके बाद जाकर ऐसीन बनता है पूरा जो ड्रामा बनता है पितिएंडल पे अप जरूर बनसंता है एक आप दुबारा ये वाला रीटेक होगा कि ये गाड़ी से निकल रहे हैं और ये गए ये वाला जो सीने ना ये दुबारा होगा इसमें बहुत ही जड़ा टाइम लगता है एक शोट करने में पहले तो लॉंग वीडियो शूट होता है फिर दूसरा भी आपको दिखाऊंगा जब सामने से शूट होगा कि वेगी ही, कि लड़े होगा जाइम리क टेमा जड़े खिने से लिएमी限ा इना में ल अवजाँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अर दो कुका था अब दूसरी साइट से दूसरे एंकिल से यह वाला सीन रिकोर्ड करना है यार इतनी दूप में कर रहा हूं तो एक सब्सक्राइब तो कर लो जल्दी से और यह देखें कितना वी आई पी यहां से भी सीन आ रहा है ये भी सीन रिटेक होगा भाई जान ये ऐसे रिटेक होते रहते हैं सारे सीन जो हैं रिटेक होते हैं क्योंकि आखरी तक पहुंचने में बहुत ही ज़्यादा टैन लगता है इनको जोटीज आज़ा डूसरा सीन है इनका तो प्लीज मेरे यूटुब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें है हम सब चानक किडी का कटी आजका पेंजीन से पाइक डिया थे एफ प्रेंपरेंड़ी को चानक कीडीन है जो लड़की है वो अब यह दूसरे अंगल से शूट होगा तो देखते हैं यह अब कैसे शूट होता है जो जो लड़की है वो अब निकल कर आएंगी को और उनका सीन जो है शूट होगा सारा और देखते हैं कि यह एक्चुली में रियल में शूट कैसे होते हैं ड्रामे जो होते हैं यह देखें यह रियल में कोई चमाट वगेरा नहीं लगता बस यह दिखाया जाता है हमारे इस ड्रामे में के इस त राजमी, मिलते हैं अगले है पार्ट में